HelloAnalyst, welcome to my YouTube channel. आज हम आपको SORT function के बारे में आपको बताएंगे। ये SORT function only Office 365 में अवेलेबल है, ये 19 और 16 में अवेलेबल नहीं है। आपने इससे पहले जो Excel के वर्जन आप यूज करते थे, इसमें आप जो फिल्टर सॉरी जो SORT यूज करते थे, SORT में आपको क्या पहले आप विजार्ड के थ्रू करते थे, जैसे कि आप फ़िल्टर लगा के SORT यूज करते थे और कभी अल्ट डी एस करके SORT यूज करते थे। तो जैसे कि यहाँ पे आप देखोगे ये SORT का पॉपअप यहाँ पे आया, तो ये इस तरीके से आप SORT करते थे। बट ये आपको अभी मैं फॉर्मूले के थ्रू बताऊंगा, फंक्शन के थ्रू बताऊंगा कि कैसे करते हैं। तो ये SORT function होता क्या है वो आप इसमें पहले ओवरव्यू में आपको देता हूँ कि SORT function करता क्या है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे इसका मैंने डेफिनेशन पहले से ही लिखा हुआ कि the sort function in Excel sorts contents of an array और रेंज बाई कॉलम और रो इन ascending और descending order में, ठीक है। उसके बाद में sort belong to the group of a dynamic array function. ये एक Dynamic array function का ये पार्ट है, Dynamic array function का ये पार्ट है। इसमें आपको कंट्रोल शिफ्ट एंटर प्रेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और ये डायनेमिकली स्पिल्स हो जाते हैं। ये डायनेमिकली ये जिस हिसाब से आपका array है, array है उस हिसाब से ये डायनेमिकली स्पिल आउट होता है। उसके बाद में यहाँ पे इसका सिंटैक्स लिखा हुआ है, sort array, sort index, sort order और बाई कॉलम। तो ये क्या होते हैं, यहाँ पे array और sort index, sort ये यहाँ पे array जो है वो रिक्वायर्ड होती है। और ये array होती क्या है ये मैंने आपको पिछले वीडियो में बता चुका हूँ, जैसे कि एक्स मैच, एक्स लुकअप और फिल्टर फंक्शन में आपको बताया है कि array क्या होता है। और यहाँ पे आप इसके अलावा देख भी सकते हैं कि यहाँ पे मैंने लिखा भी है कि array आपका वैल्यू ऑफ रेंज से, और ये कोई भी आपका text, number, टाइम, डेट कुछ भी हो सकता है, ये आपका रिक्वायर्ड होता है SORT function में। उसके बाद में आप sort index आप देखोगे, sort index optional होता है और ये हमेशा इंटीजर वैल्यू में ही पास होगा, ठीक है। अगर आप इसको नहीं देते हो, क्योंकि ये optional है, अगर आप उसको स्किप करते हो तो ये बाय डिफ़ॉल्ट वन यूज होता है, ठीक है। उसके बाद में हम बढ़ते हैं कि sort order, ये भी optional है। ये यहाँ पे क्या है, डिफाइंस द SORT order, कि आप Ascending order में करना चाहते हो या डिसेंडिंग ऑर्डर में। ये आप यहाँ पे देखोगे कि वन, ये बाय डिफ़ॉल्ट होता है ascending, इसमें बाय डिफ़ॉल्ट ascending होता है, और वो भी कैसे होता है कि from from largest smallest to largest. यहाँ पे माइनस का है डिसेंडिंग ऑर्डर में और ये होता है लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट। और बाई कॉलम एक ऑप्शनल, ये भी ऑप्शनल आर्गूमेंट है, ये आपको लॉजिकल वैल्यू होता है। यहाँ पे आप जो FALSE आप दोगे बाय डिफ़ॉल्ट ये FALSE होता है और ये बाय डिफ़ॉल्ट रो में आपको ये SORT करता है। अगर आपका डेटा कॉलम में होता है तो आपको यहाँ पे कॉलम देंगे, अदरवाइज ये SORT नहीं करेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि सबसे पहला ये यहाँ पे एग्जाम्पल है। यहाँ पे आप देखोगे कि कुछ मैंने एग्जाम्पल की सीट बनाई है, तो आपको यहाँ पे सबसे पहले कि क्या करना है। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले इस हेडर को कॉपी करता हूँ और यहाँ पे SORT का फंक्शन लगाता हूँ। इक्वल किया और यहाँ पे SORT लिखा। यहाँ पे array, array हमारी वो चीज़ होती है जो हमें रिटर्न में लाना होता है, ठीक है। यहाँ पे हमें दोनों कॉलम रिटर्न में लाने हैं और जितना लाना है, ठीक है। अगर यहाँ पे आप ओनली दो तीन चार रो सेलेक्ट करोगे तो वो चार रो का ही रिकॉर्ड रिटर्न करेगा, इसलिए हमें पूरा रिकॉर्ड यहाँ पे पूरा array सेलेक्ट किया, जितने रिकॉर्ड्स इसमें थे वो सभी सेलेक्ट कर लिए, ठीक है। इसमें आपको फ्रीज करने की कोई ज़रूरत नहीं है कि आप रेंज को फिक्स करें, इसका कोई ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद में ये SORT इंडेक्स, यहाँ पे SORT इंडेक्स में आपको क्या करना होता है कि ये आपका कौन सा कॉलम है, वन या टू। बाय डिफ़ॉल्ट वन होता है। अगर आप इसमें देना चाहते हो कि हमें दूसरा कॉलम करना है या तीसरा करना है तो यहाँ पे वन दे सकते हो या यहाँ पे टू दे सकते हो या यहाँ पे थ्री दे सकते हो। उसके बाद में यहाँ पे है ascending या डिसेंडिंग ऑर्डर में, तो मैं यहाँ पे करता हूँ कि फर्स्ट कॉलम हमें करना है और उसके बाद में हमें करना है ये ascending ऑर्डर में, ठीक है। ascending ऑर्डर में हमें करना है, तो मैंने यहाँ पे वन किया और यहाँ पे आप देखोगे कि सबसे पहले ए से स्टार्ट हुआ और पी पे ख़त्म हुआ, ये आपका ascending ऑर्डर में है, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे कि ये वाली जो टेबल है ये आपका डिसेंडिंग ऑर्डर, सॉरी ये ascending ऑर्डर में है और वो भी कॉलम नंबर टू है। अब मैं यहाँ पे कॉलम नंबर टू चेंज करता हूँ और यहाँ पे कॉलम नंबर टू और यहाँ पे माइनस करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे देखोगे कि सेम रिजल्ट यहाँ पे दिख रहा है कि यहाँ पे ये सेकंड कॉलम आपका डिसेंडिंग में हो गया। सेकंड कॉलम पे आप बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप देखोगे ये डेटा वर्टिकल में पहले मैंने किया था, अब ये आपका हॉरिजॉन्टल डेटा है और हॉरिजॉन्टल डेटा को हम SORT करेंगे। ये कैसे करेंगे, जैसे कि अगर मैं यहाँ पे कुछ नाम लिखता हूँ, जैसे कि मैंने ये लिखा, ठीक है, नाम यहाँ पे लिखता हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ पे इसको SORT करता हूँ, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पे SORT फंक्शन लगाया और उसके बाद में यहाँ पे SORT किया, एरे सेलेक्ट किया, यहाँ पे यहाँ पे मुझे फर्स्ट करना और उसके बाद में ascending या डिसेंडिंग ऑर्डर में जो भी करेंगे। अब मैं यहाँ पे अगर मैं इसको छोड़ देता हूँ, जो लास्ट वाला आर्गूमेंट है उसको अगर मैं छोड़ देता हूँ तो ये क्या रिजल्ट आएगा, रिजल्ट हमारा सेम आया, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे, अब आप बोलोगे कि इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में माइनस कर दीजिए, ठीक है, तभी रिजल्ट सेम आया। ये हम जब चेंज कर रहे हैं ascending और डिसेंडिंग में, हमारे रिजल्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। बट अगर इस, ये कहने का मतलब ये है कि ये SORT नहीं हो रहा है डेटा, क्योंकि हमारा ये डेटा हॉरिजॉन्टल है और हॉरिजॉन्टल डेटा को SORT, SORT करने के लिए उसके लिए हम आपको बताते हैं कि अगले आर्गूमेंट पे आप बढ़ेंगे कि आपका SORT BY row ये बाय डिफ़ॉल्ट होता है, हमें आपको कॉलम में करके देना है डेटा को SORT, तो हम पहला ट्रू सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे इसको बंद कर देंगे ब्रैकेट को। अब यहाँ पे देखोगे कि डेटा एकदम SORT हो गया है, ठीक है। उसके बाद में ये तो था आपका डिसेंडिंग, अब मैं यहाँ इसको माइनस वन से वन कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे वन कर दिया और एंटर किया, ये अब यहाँ देखोगे कि डेटा एकदम चेंज हो रहा है ascending और डिसेंडिंग ऑर्डर में, वो भी हॉरिजॉन्टल डेटा। तो वो कैसे करते, यहाँ पे मैं यहाँ पे ये डेटा यहाँ पे लेता हूँ SORT, यहाँ पे SORT लिखा और उसके बाद में पूरा ये रेंज लिखा। उसके बाद में यहाँ पे मुझे क्या करना है कि सेकंड पे सेकंड कॉलम और यहाँ पे मेरे मुझे क्या करना है कि ascending ऑर्डर में, ठीक है। और बाय डिफ़ॉल्ट रो होता है, मुझे कॉलम करना है और यहाँ पे एंटर प्रेस किया तो अब आप देखोगे कि डेटा ऐसे आया हुआ है, ठीक है। अब बट मुझे क्या करना है कि यहाँ पे अगर वही रिजल्ट आपको लाना है तो इसको आपको करना है माइनस वन, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे कि एकदम रिजल्ट सेम आया हुआ है, ये यहाँ पे इसको कर दिया मैंने डिसेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है। उसके बाद में मैं बढ़ता हूँ कि, कि ये तो था वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल डेटा को कैसे SORT करते हैं फंक्शन के थ्रू। अब हम ये हमने किया था सिंगल सिंगल कॉलम पे, ठीक है। उसके बाद में हम करते हैं, अब हमें करना है कि मल्टीपल कॉलम पे कैसे SORT करना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे इसके हेडर कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने यहाँ पे SORT लिखा, ठीक है, और उसके बाद में मैंने जितना मुझे एरे रिटर्न करना है वो किया। फिर उसके बाद में मुझे क्या करना है कि फर्स्ट कॉलम जो हमारा है रीजन का, ठीक है, वो हमें क्या करना है कि ascending ऑर्डर में करना है, ठीक है। उसके लिए यहाँ पे एक ट्रिक अपनाएंगे कि करली ब्रैकेट के अंदर वन और यहाँ पे क्या करना है, और हमें क्वांटिटी थर्ड कॉलम पे, थर्ड कॉलम को ये करना है SORT. और उसके बाद में हमें कैसे करना है SORT, ASCENDING या DESCENDING ऑर्डर में, ठीक है। बट यहाँ पे ऑप्शन आपको दिख रहा है कि ASCENDING में कर सकते हैं या DESCENDING में, तो सेम ट्रिक यहाँ पे भी अपनाएंगे कि पहला हमें करना है किसमें, ASCENDING में, दूसरा भी हमें इसमें, ठीक है। उसके बाद इसका ब्रैकेट बंद किया और एंटर प्रेस किया तो आप देखोगे कि यहाँ पे डेटा ऐसे आया हुआ है, ठीक है। बट यहाँ पे आप देखोगे कि ये जो डेटा है आपका फर्स्ट और सेकंड कॉलम को यहाँ पे किया गया, तो मैं ये क्या करता हूँ, यहाँ पे यहाँ पे दे देता हूँ इसको फर्स्ट और सेकंड कॉलम को, तो आप देखोगे कि रिजल्ट आपका ऐसे आया हुआ है एकदम सेम एग्जैक्ट के लिए। यहाँ पे आप देखोगे फर्स्ट और सेकंड किया गया, यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड को किया गया, और उसके बाद में पहले को ASCENDING में और दूसरे को DESCENDING में। यहाँ पे देखोगे फर्स्ट और थर्ड को मैंने किया और यहाँ पे ऐसे कर दिया, तो आप देखो कि रिजल्ट एकदम सेम आया हुआ है। तो यहाँ पे आपको मल्टीपल कॉलम को कैसे SORT करेंगे वो आपको यहाँ पे ट्रिक आपको देखने को मिली है कि आप करली ब्रैकेट के अंदर मल्टीपल कॉलम आप पास कर सकते हो, तो वहाँ पे SORT कर देगा, ठीक है। SORT के साथ में हमें फिल्टर कैसे यूज करेंगे, पहले तो हमें डेटा को SORT कर दे और उसके बाद में फिल्टर्ड डेटा को हमें SORT कैसे करना है, ठीक है, वो हम कैसे बताएंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि, कि जितनी जो क्वांटिटी है वो थर्टी से ज़्यादा हो उतने को हमें SORT करके देना है। और वो भी कैसे SORT करना है कि इसके बेस पे, क्वांटिटी के बेस पे, ठीक है। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे हेडर कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे SORT फंक्शन लगाता हूँ, ठीक है। उसके लिए यहाँ पे फिर मैं फ़िल्टर फंक्शन यूज करता हूँ। ऑफिस 365 में भी ये अवेलेबल है और इसका मैं पूरा वीडियो बना चुका हूँ कि फ़िल्टर फंक्शन कैसे यूज करते हैं, कैसे क्या इसमें बेनिफिट है इसके, वो क्या क्या एग्जाम्पल आपको बताए हैं, वो मैं मैंने आपको आ, कैसे सिखाया, वो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप देख सकते हो। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ कि दोनों एरे यहाँ पास करता हूँ, ठीक है। इंक्लूड, इंक्लूड में क्या होता है कि हमें जो क्राइटेरिया देनी होती है, क्राइटेरिया में ये चीज़ देंगे और उसके बाद में मुझे क्या करना है, ग्रेटर देन थर्टी करना है, ठीक है। अब उसके बाद में अब मुझे क्या करना है, SORT मुझे सेकंड कॉलम को करना है, ठीक है, यहाँ पे। अब उसके बाद में हम बढ़ते हैं कि इसको ASCENDING करना है या DESCENDING करना है, तो मुझे करना है ASCENDING और मैंने इसको एंटर प्रेस करूंगा तो आप देखोगे कि रिजल्ट आपका एकदम सेम आया हुआ। अब ये काम कैसे किया इसने, तो वो मैं आपको दिखाता हूँ कि फिल्टर फंक्शन ने कैसे काम किया। फिल्टर फंक्शन ने क्या काम किया, यहाँ पे पूरा एक टेबल रिटर्न किया, ठीक है। और वो टेबल कैसे रिटर्न किया है वो आपको इस फॉर्म में टेबल देखने को मिलेगी इसी SORT फंक्शन के अंदर ही। यहाँ पे मैं केवल फिल्टर फंक्शन यहाँ पे लगाता हूँ और मैं इसको एंटर प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे ये आपको टेबल देखने को मिलेगी। और यहाँ पे आप देखोगे केवल आपको 30 से बिलो, केवल आपको 30 से प्लस जो होंगे वो आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आप देखोगे कि 5 रिकॉर्ड हैं और जबकि यहाँ पे आप देखोगे कि मेन टेबल में 8 रिकॉर्ड हैं, ठीक है। उसके बाद में हमने इसको कर दिया SORT. अगर मैं यहाँ पे फिर से SORT लगाता हूँ, SORT फंक्शन, एरे सेलेक्ट किया, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ और नहीं देखने को मिली होगी कि के फाइव और उसके बाद में हैज लग गया। तो ये एक Dynamic एरे जब लगाते हैं तो उसके लिए आप ये वैलिडेश, डेटा वैलिडेशन में भी यूज कर सकते हैं। तो ये एक ट्रिक्स है यहाँ पे भी, बट ये आपको जब ये ऐसे Dynamic एरे का कुछ फंक्शन लगाओ तब ये देखने को मिलेगा। फिलहाल मैं आगे बढ़ता हूँ। यहाँ पे SORT कॉलम नंबर 2 करना है और वो भी मुझे असेंडिंग में करना है। मैंने एंटर प्रेस किया तो आप यहाँ देखोगे कि ये वाला रिजल्ट और ये वाला रिजल्ट बिल्कुल सेम है। तो इसने क्या किया फिल्टर SORT ने कि ये वाला जो स्टेप था उसने यहीं पे रिटर्न कर दिया इसी में। तो इसको मैं यहाँ पे डिलीट कर दिया और इसके अंदर ही इसके इनबिल्ट में फिल्टर फंक्शन कैसे यूज किया वो मैंने आपको यहाँ पे दिखाया, ठीक है। ये तो था फिल्टर के साथ में। अब मैं बढ़ता हूँ कि मुझे nth पोजीशन, जैसे कि मैंने फिल्टर लगाया और उसके बाद में मुझे यहाँ पे सबसे पहले मैंने इसको SORT किया। SORT के बाद में मुझे टॉप 2 की वैल्यू चाहिए या टॉप 3 पे चाहिए, जो भी नाम है या नंबर है वो मुझे चाहिए, या आइटम है या रीजन है, जो भी है टॉप 2 पे वो मुझे चाहिए। तो वो हम कैसे करेंगे, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं यहाँ पे, सबसे पहले हम लगाते हैं इंडेक्स। इंडेक्स जो मैंने आपको यहाँ पे पहले बता दिया, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं फॉर्मूला नहीं दोबारा लगा रहा हूँ, यहीं पे मैं समझा देता हूँ। तो इंडेक्स ने क्या किया, सबसे पहले यहाँ पे आप देखोगे कि SORT फंक्शन लगाया। SORT क्या करता है कि एक टेबल रिटर्न करता है, वो भी आपको यहाँ से कंफर्म है, जो मैं आपको पीछे बता चुका हूँ कि यहाँ पे केवल यहाँ पे SORT फंक्शन यहाँ पे SORT लगाएंगे, ठीक है। अब मैं यहाँ पे इतने को रिटर्न करवाऊंगा। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि दो कॉलम को यहाँ पे कॉपी करता हूँ। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने वाली बात ये है कि आप जितने को सिलेक्ट करोगे एरे को उतना ही रिटर्न होता है, जो कि मैं पिछले पहले बता चुका हूँ। यहाँ पे SORT लिखा और उसके बाद में मैंने यहाँ पे एरे सेलेक्ट किया और उसके बाद में यहाँ पे SORT कॉलम, SORT कॉलम मुझे कौन सा कॉलम करना है, ठीक है। अब मुझे कौन सा कॉलम करना है, वो कॉलम नंबर है two, sorry column number 3 ascending में करना है, ठीक है। अब मुझे ऐसे SORT कर दिया, ठीक है।
बट मुझे क्या है, मैंने यहाँ पे क्या लिया हुआ, तीन कॉलम लिए हुए हैं, इसलिए यहाँ पे तीन रिटर्न किया। यहाँ अगर मुझे आइटम और क्वांटिटी चाहिए थी तो मैं क्या करता, यहाँ पे यहाँ पे बी कर दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे SORT लिखा, अब मैंने इतने को किया, ठीक है। अब यहाँ पे कॉलम नंबर यहाँ पे क्या किया मैंने टू और उसके बाद में ascending एंटर प्रेस किया, तो आप देखोगे कि यहाँ पे एकदम SORT, दो कॉलम का SORT हुआ है, ठीक है। अब मुझे क्या करना है कि इसको मुझे टॉप टू का चाहिए था, बट टॉप में क्या है, सबसे पहले ये उल्टा SORT हुआ है कि हमारा सबसे जो टॉप था वो नीचे हो गया, तो इसको करना है डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो यहाँ पे देखोगे आप फोर्टी रिटर्न हुआ। अब मुझे सबसे पहले क्या देखना है कि इसमें जो यहाँ पे इंडेक्स फंक्शन ने क्या किया वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। अब इंडेक्स फंक्शन इसमें क्या करेगा कि मैंने इतनी रेट, रो रिटर्न करवानी है इसमें से, मतलब इतने एरे से रेंज से हमें डेटा रिटर्न करना है, वो कौन सा करना है, मुझे करना है दूसरा रो पे, ठीक है। दूसरी रो कहने का मतलब टॉप टू, टॉप टू पे ये है, तो मैं यहाँ पे टू दे दूंगा। और मुझे कॉलम कितने रिटर्न करने हैं, दो कॉलम। जैसा कि एक ये करली ब्रैकेट के साथ में पास करेंगे, जो मैं पिछले अभी यहाँ पे एग्जांपल में बता चुका कैसे करेंगे। यहाँ पे वन लिखा और यहाँ पे टू लिखा हुआ है, ठीक है, और ब्रैकेट को बंद कर दिया। तो यहाँ पे देखोगे कि एप्पल थर्टी आ गया, ठीक है। यहाँ पे तो ये कैसे इसने रिटर्न किया हुआ है, तो वो आपको मैंने यहाँ पे समझा दिया कि इंडेक्स से टॉप टू की वैल्यू और बॉटम टू की वैल्यू कैसे लाएंगे, ठीक है। उसके बाद में ये जो फंक्शन लगाया था इसको मैंने यहाँ पे तोड़ के बता दिया कि इसने इंडेक्स के अंदर कैसे क्या किया, वो आप कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में सेम है कि बॉटम टू का, बॉटम थ्री का करना हो कैसे करेंगे, ठीक है। उसके बाद में आप यहाँ पे क्या कर सकते हो कि इसको, इस डेटा को डिसेंडिंग ऑर्डर में कर दोगे। ये पहले से ही जो ये डेटा है ये पहले से ही डिसेंडिंग ऑर्डर में, अगर आपको ascending ऑर्डर में करोगे तो क्या होगा कि सबसे ऊपर आ जाएगा, ठीक है। ये मैं करता हूँ ऐसे, ये तो क्या होगा कि यहाँ पे ये उल्टा रिटर्न होगा आके कि यहाँ से ये आ, ये जो नीचे वाला है वो सबसे नीचे चला जाएगा। यहाँ पे माइनस करता हूँ जो सबसे छोटा है, तो यहाँ पे बॉटम थ्री आएगा यहाँ पे ये, ठीक है। उसके बाद में मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे बढ़ता हूँ नेक्स्ट। अब यहाँ पे क्वेश्चन एक ये है कि हमने सिंगल रिकॉर्ड तो रिटर्न करवाया है टॉप टू बॉटम टू, अगर मुझे यहाँ पे रिटर्न करवाना हो टॉप थ्री वैल्यू, यहाँ पे सिंगल वैल्यू थी, अब मुझे रिटर्न करवाना है top three value, top five value, top five number, top five name, ये रिटर्न कैसे करेंगे वो मैं यहाँ पे बताता हूँ। यहाँ पे इंडेक्स के साथ में आपने लगाया और यहाँ पे आपने दो कॉलम पास करवा दिए, बट यहाँ पे आपको रो कैसे पास करवाएंगे। अगर यहाँ पे सपोज दैट यहाँ पे मैं, आप बोलोगे कि यहाँ पे कर देता हूँ वन और कॉमा टू, दो रिटर्न हो जाएंगे टॉप टू, तो यहाँ पे आप देखोगे तो सेम क्या रिजल्ट आया, यहाँ पे नहीं आया ना। अब, अब हम बढ़ते हैं कि कैसे करेंगे ये चीज़। तो मैंने यहाँ पे कॉपी कर लिया है इसके हेडर को, ठीक है। उसके बाद में मैं यहाँ पे सेम आपको वही एग्जाम्पल जैसे कि इसको समझाया मैंने, वही मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ कि ये कैसे हुआ, ठीक है। सेम यहाँ पे लगाया, बट यहाँ पे एक ऑफिस 365 में एक Dynamic array का एक और फंक्शन है सीक्वेंस। ये यहाँ पे देखोगे कि ये सीक्वेंस क्या करता है फंक्शन, कि आपको ये सीरियल से आप रो में लिखना चाहते हो वन टू थ्री या कॉलम में लिखना चाहते हो कि कितने से स्टार्ट होगा, स्टेप क्या होता है कि कितने स्किप करके, जैसे कि अगर दो लिख दोगे तो क्या होगा कि वन थ्री फाइव सेवन इस टाइप से आएगा। अगर आपको स्टेप पाँच देना है या स्टेप एक एक छोड़ के चले या पाँच पाँच छोड़ के चले, ऐसे देना है, तो ये सीक्वेंस से ही एक फंक्शन है, उससे आप कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे बढ़ता हूँ कि आपको टॉप एन रिजल्ट लाने हैं, मतलब टॉप फाइव नंबर लाने हैं, टॉप थ्री लाने हैं, टॉप टू लाने हैं, बॉटम टू लाने हैं, ये कैसे लाएंगे। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे सबसे पहले करता हूँ कि SORT फंक्शन, ठीक है। यहाँ पे लगाया SORT, SORT को यूज किया और उसके बाद में मुझे आइटम और क्वांटिटी लानी है, ठीक है। उसके बाद में मैंने SORT कौन से कॉलम को SORT करना है, मुझे सेकंड कॉलम को कैसे करना है, ascending order में, और मैंने यहाँ पे एंटर प्रेस किया, ठीक है। अब यहाँ पे इसको अगर आपको टॉप में लाना है तो इसको करना है डिसेंडिंग, टॉप का मतलब जो सबसे बड़ा होगा वो लाना है, तो हमें करना होगा डेटा को descending order में। अब descending order में माइनस देंगे और यहाँ पे सबसे पहले आ गया। अब मैं अगर क्या करूँगा, यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे यूज करूँगा इंडेक्स सब, और उसके बाद मैं ये डेटा ले लूँगा जो हमारी रो रिटर्न हो रही हैं, जो हमारी जितनी रोज रिटर्न हो रही हैं SORT फंक्शन के द्वारा, वो यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे रो का क्या है कॉन्सेप्ट, अगर यहाँ पे आप ऐसे देते हो वन टू और थ्री, ठीक है, यहाँ पे ऐसे, और उसके बाद में यहाँ पे कॉलम टू रिटर्न करवाना है तो वन और कॉमा टू, ठीक है। अब मैं ब्रैकेट बंद करता हूँ, यहाँ पे देखोगे कि ये ऐसे रिजल्ट आया। तो यहाँ पे यहाँ पे मैं यहाँ पे इंडेक्स लगाता हूँ, ठीक है, यहाँ पे ये लिखा, और उसके बाद में इसके लिए मैं लिखता हूँ सीक्वेंस, ठीक है। सीक्वेंस मुझे क्या करना है कि मुझे यहाँ पे तीन तीन रो में रिटर्न करवानी है, ठीक है, ये किया। उसके बाद में मैंने यहाँ पे कॉलम कितने, दो रिटर्न करवाने हैं, यहाँ पे ऐसे ये रिटर्न हुआ। अगर मुझे यहाँ पे मैंने सॉरी यहाँ पे दो लिखा बट मुझे तीन चाहिए, तो टॉप थ्री रिजल्ट कैसे रिटर्न किया, जो यहाँ पे रिटर्न हो रहा है वो यहाँ पे रिटर्न हो रहा है। तो ये कैसे आया, अगर आप सेम फंक्शन में करना चाहते हो तो सबसे पहले क्या करते हैं, मैं यहाँ पे इंडेक्स लगाता हूँ, फिर उसके बाद यहाँ पे SORT लगाता हूँ फंक्शन। SORT के बाद में मुझे जितनी कॉलम रिटर्न करवानी है वो, उसके बाद में कॉलम कौन सा, SORT इंडेक्स कौन सा है ये करवाना है, और यहाँ पे मुझे descending ऑर्डर में करवाना है क्योंकि मुझे टॉप पहले लाना है, ठीक है। SORT फंक्शन क्लोज करता हूँ और उसके बाद में यहाँ पे कितनी रो रिटर्न करवानी है उसके लिए मैं सीक्वेंस फंक्शन यूज करता हूँ, और उसके लिए यहाँ पे सीक्वेंस में मुझे तीन रो रिटर्न करवानी है तीन बार, ठीक है। तो यहाँ पे तीन लिखता हूँ, सीक्वेंस को बंद कर देता हूँ। यहाँ पे कॉलम मुझे कितने रिटर्न करवाने हैं, दो, वन और कॉमा टू। करली ब्रैकेट को बंद किया और पेरेंथेसिस को बंद कर दिया और यहाँ पे एंटर प्रेस करूँगा तो यहाँ पे रिजल्ट सेम आ गया। सेम ऐसी बॉटम का है। अगर यहाँ पे क्या करते हो आप, यहाँ पे वन कर देते हो, ठीक है। अब यहाँ पे देखोगे कि या बॉटम का सेम आ गया। वही ascending और डिसेंडिंग का कॉन्सेप्ट है कि आप डेटा को ascending रिटर्न कर रहे आ रहे हो या डिसेंडिंग में, ठीक है। तो ये था हमारा SORT फंक्शन का पूरा कंप्लीट पैकेज जो आपको अच्छा लगा होगा। आई होप यू आप कि आपने इसमें कुछ नया सीखा होगा। अगर आपने कुछ भी छोटी सी भी जानकारी इस वीडियो से ली है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Happy learning, have a nice day, thank you, thanks for watching this video, have a nice day.